बिहार में बालू माफिया के हौसले बुलंद, रेड करने पहुंची पुलिस टीम पर बोला हमला, दारोगा पर चढ़ा दी गाड़ी। सिरदला नवादा नवादा बिहार में अवैध बालू खनन में लगे माफिया के हौसले दिनों दिन बुलंद होते जा रहे हैं। बेखौफ बालू माफिया पुलिसकर्मियों को निशाना बना रहे हैं। ताजा मामला नवादा से सामने आया है, जहां बालू माफिया ने छापेमारी करने पहुंची पुलिस टीम पर हमला बोल दिया। इस दौरान बालू माफिया ने पुलिस टीम में शामिल दारोगा गाड़ी चढ़ा दी। दरअसल नवादा में बालू माफिया ने पुलिस टीम पर हमला कर दिया है, जिसमें एक पुलिसकर्मी बुरी तरह से घायल हो गया। अवैध बालू खनन की जानकारी मिलने के बाद सिरदला पुलिस लौंद बाजार में छापेमारी करने पहुंची थी। इसी दौरान बालू माफिया ने थाने में तैनात दारोगा संजीव कुमार पर गाड़ी चढ़ा दिया, जिससे वह बुरी तरह से घायल हो गए हैं। घटना के बाद बालू माफिया ट्रैक्टर समेत फरार हो गए। मौके पर मौजूद अन्य पुलिसकर्मियों ने घायल दारोगा को इलाज के लिए सिरदला पीएचसी में भर्ती कराया, जहां से डॉक्टरों ने उसे नवादा रेफर कर दिया है। नवादा सदर अस्पताल में इलाज के बाद घायल एएसआई को बेहतर इलाज के लिए निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। उधर पुलिस टीम हमलावरों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी कर रही है।